अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वो टॉपिक का नाम है आर्चिया, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। बेसिकली आर्चिया कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, और सबसे पहले आर्चिया को archeobacteria का नाम भी दिया जाता था। बेसिकली जो आर्चिया है, जो कि archeobacteria है, ये सारे के सारे सिमिलैरिटीज रखते हैं दूसरे बैक्टीरिया से और यूकैरियोट के साथ भी। मगर कुछ आर्चिया जो बैक्टीरिया के कुछ मखसूस यूनिक करैक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी वजह से इनका अलहदा एक डोमेन बना है जहां पे इनको रखा गया है। सबसे मेन करैक्टर आर्चिया का ये है कि अगर कंपोजिशन ऑफ सेल वॉल को देखा जाए तो इसकी सेल वॉल के अंदर पेप्टाइडोग्लाइकोन जैसा केमिकल नहीं होता। ये कंपोज होती है सेल वॉल पॉलीसेकेराइड और अदर मॉलिक्यूल्स होते हैं। इवन के आर्चिया के सेल वॉल में प्योर प्रोटीन होती है, और जो कुछ ऐसे आर्चिया भी मौजूद हैं जिनके पास सेल वॉल मौजूद नहीं होती। इसी तरह एक बड़ा मेन करैक्टर है सेल मेम्ब्रेन। अगर देखा जाए आर्चिया जो बैक्टीरिया है इसके पास लिपिड होती है सेल मेम्ब्रेन के अंदर, पर उस लिपिड के अंदर ग्लाइसरोल तो मौजूद होता है, पर वो किसके साथ ब्रांच बनाता है, ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन के साथ लिंक्ड होता है, अटैच होता है। इसका मतलब ग्लाइसरोल मौजूद है पर वो किसके साथ लिंक्ड है, ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन के साथ। इवन यही लिपिड है, ये आर्चियो को इतना एबल बनाता है कि हाई टेम्परेचर पे ये सर्वाइव कर जाता है। जो archaea बैक्टीरिया है ये मैथोजेनेसिस करते हैं। मैथोजेनेसिस का मतलब ये एबिलिटी रखते हैं मीथेन गैस बनाने के लिए, इसलिए ये मैथोजेनेसिस परफॉर्म करते हैं। ये एक मेटाबॉलिक प्रोसेस है। इसी तरह जो archeobacteria है न्यूट्रिशन के लिहाज से इनके पास जो एनर्जी का सोर्स है वो तीन है, जिसकी मदद से अपनी खुराक को ये खुद बनाते हैं। एक है एनर्जी को हासिल करने का तरीका का सनलाइट, एक है एनर्जी को हासिल करने का इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स, और एक है एनर्जी को हासिल करने का ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ये मोड ऑफ न्यूट्रिशन है archeobacteria का। हाँ, आपको ये बता देता हूँ राइबोसोमल आरएनए सीक्वेंस के लिहाज से काफ़ी मेन डिफरेंस है। मतलब आप कह सकते हैं जो archeobacteria और you bacteria इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है, पर एक ऐसा सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड है राइबोसोमल आरएनए का जो दोनों का अगर देखा जाए आपको ज़रा सा नहीं काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है। वो कौन सा सीक्वेंस है? 910, जो कि आउट ऑफ 1500, मतलब 1500 में से जो 910 नंबर पे सीक्वेंस आता है आपने उसको गौर से देखना है। You bacteria का ये सीक्वेंस है, archeobacteria का ये सीक्वेंस है, सब कुछ सिमिलर है, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं साइटोसिन यूरासिल साइटोसिन है, पर archeobacteria का साइटोसिन यूरासिल और यहाँ पे यूरासिल आता है, साइटोसिन नहीं आता। ये सबसे मेन डिफरेंस है archeobacteria और you bacteria के राइबोसोमल आरएनए के अंदर, जो कि सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड हमने देखा है। जो archeobacteria इसकी क्लासिफिकेशन है एक्सट्रीम एनवायरनमेंट के लिहाज से, कुछ archeobacteria हैं उनको मैथोजेंस कहते हैं, कुछ हैलोजेंस होते हैं, कुछ थर्मोसाइडोफिल्स होते हैं। मैथोजेंस वो होते हैं जो मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं, वो archeobacteria मैथोजेंस कहलाते हैं। ये फाउंड होते हैं एन एरोबिक इन्वायरमेंट, ये एन एरोबिक इन्वायरमेंट में रहते हैं, जैसे स्वाम्स, मार्शेस, जैसे कि in the intestinal tract of the human and other animals. ये आप कह सकते हैं कि जो आप क्या लेके जैसे दलदल हो गई या जहाँ पे जोहड़ हो गया, स्वैम्स, मार्शेस में नज़र आता है। ये मीथेन जो कि एक बायोगैस है इसको प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए इन archeobacteria को कहते हैं मैथोजेंस archeobacteria. कुछ होते हैं हैलोजेंस archeobacteria, इनको नीड होती है हाई सॉल्ट की। ये अपने उस जगह पर रहता है जहाँ पे सॉल्ट की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है ताकि ये ग्रोथ कर सकें, इसलिए आपको साल्टी एरिया में नज़र आते हैं, जैसे मछली के अंदर या मीट गोश्त के अंदर आपको नज़र आते हैं। ये हैलोजेंस archeobacteria हैं। कुछ archeobacteria का नाम है थर्मोसाइडोफिल्स। थर्मोसाइडोफिल्स कौन से होते हैं? ये बेसिकली आइसोलेटेड है, ये आपको नजर आते हैं extremely hot and acidic environment, जो गर्म और एसिडिक इन्वायरमेंट में नजर आते हैं वो थर्मोसाइडोफिल्स। ये आपके सामने archeobacteria हैं। ये हॉट स्प्रिंग, चश्मे, गीजर्स, वोल्केनोस जहाँ पे लावा फट रहा होता है, सबमरीन थर्मल वेंट जो समंदर के अंदर गर्म पानी का एक कह लें कि वेंट है, सुराख है, वहाँ पे आपको नजर आते हैं थर्मोसाइडोफिल्स archeobacteria. अब इसी तरह जो मेन पॉइंट आई है आपके सामने बैक्टीरिया, ये आपके सामने archaea, दोनों में फर्क क्या है? अगर दोनों में देखा जाए, एक है राइबोसोमल आरएनए का सीक्वेंस, बैक्टीरिया के पास यूनिक होता है, you bacteria के पास राइबोसोमल सीक्वेंस, और archeobacteria के पास मैनी मैच, इनका जो राइबोसोमल आरएनए ये मैच करता है यूकैरियोटिक वंस के साथ। बैक्टीरिया और archeobacteria में आरएनए पॉलीमरेज में ये है कि जो बैक्टीरिया ये रिलेटिवली स्मॉल एंड सिंपल होता है, archeobacteria के पास सम जीन्स प्रेजेंट होते हैं। इंट्रॉन जो कि नॉन कोडिंग पार्ट है ये एब्सेंट होता है बैक्टीरिया के पास, जबकि प्रेजेंट होता है इन सम जीन्स के लिहाज से archaea बैक्टीरिया के पास। जबकि बैक्टीरिया के पास एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी काफ़ी इनहिबिटेड होती है, जबकि archeobacteria के पास नॉट इनहिबिटेड होती है। पेप्टाइडोग्लाइकॉन्स बैक्टीरिया के पास होते हैं और archeobacteria के पास एब्सेंट होते हैं। मेम्ब्रेन लिपिड क्लास से बैक्टीरिया के पास कार्बन कंटेंट्स होते हैं अनब्रांच फॉर्म में लिपिड्स, और जबकि मेम्ब्रेन जो लिपिड archeobacteria के पास इनमें जो कार्बन्स होती है वो चेन ब्रांच फॉर्म में होती है। तो ये था हमारे पास टॉपिक जिसका नाम है archeobacteria.